नमस्कार दोस्तों, मैं अभिनव श्रीवास्तव आपके अपने channel English dose with ABHI में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि डीएसएसबी बोर्ड के द्वारा जो है एक नोटिफिकेशन कल जारी किया गया था, जिसमें टीजीटी और पीआरटी के पदों के लिए वैकेंसीज़ निकाली गई हैं। तो दोस्तों, आज का टॉपिक हमारा उसी से संबंधित है। आप देख सकते हैं कि आज मैं आपको जो है प्रीवियस ईयर का पेपर लेकर के आया हूँ डीएसएसबी का, जिसका खंड एक जो है, जिसमें जो कोई सामान्य जानकारी के अंतर्गत आता है, और उसी के बारे में दोस्तों आज हम चर्चा करेंगे, पूरा एनालिसिस करेंगे पेपर के बारे में। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप उसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर टच करें, जिससे मेरी नेक्स्ट वीडियो आप तक ज़रूर पहुंचे। और दोस्तों, ये मेरा पहला पार्ट है और इससे रिलेटेड मैं इस एग्जामिनेशन पेपर जो भी प्रीवियस पेपर है उससे अलग-अलग पार्ट्स की वीडियोज़ मैं लेकर के आऊँगा आपके लिए। तो दोस्तों, मुझसे जल्दी से जुड़ जाएं। वीडियो को अगर पसंद हो, वीडियो अगर आपको लगे कि हाँ वीडियो ठीक है, सामान्य जानकारी का जो ये पहला पार्ट है, अगर ये आप इससे सेटिस्फाई होते हैं तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें दोस्तों। तो आइए दोस्तों, बढ़ते हैं अपने पहले प्रश्न की ओर। दोस्तों, पहला प्रश्न हमारा है, इन नीति आयोग नीति स्टैंड्स फॉर, मतलब नीति आयोग में जो नीति है उससे क्या तात्पर्य है दोस्तों। तो पहला ऑप्शन आपका है National Institute for Transforming India, second National Institute and Technology Institute, and National Institute for Technical Information, and last है आपका दोस्तों New Institution for Transforming India. तो दोस्तों इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो दोस्तों ऑप्शन ए हो जाएगा, National Institution for Transforming India. दोस्तों अगर बात करें नीति आयोग की, तो दोस्तों नीति आयोग का गठन भारत सरकार के द्वारा जो है एक जनवरी 2015 को किया गया था। अब दोस्तों बढ़ते हैं अपने दूसरे प्रश्न की ओर। दोस्तों दूसरा प्रश्न हमारा है कि 2015 इंडियन प्रीमियर लीग, जिसे दोस्तों आईपीएल के नाम से जानते हैं, और दोस्तों अभी इस बार तो हमारा कोविड नाइन्टीन की वजह से जो आईपीएल है उसको बीच में ही रोकना पड़ा है। तो आपका जो 2015 जो आईपीएल था उसमें यहाँ पर जो है कुछ खिलाड़ियों के और उनसे संबंधित टीम्स के नाम दिए हुए हैं और हमें उन्हें सही टीम के साथ मैच करना है कि कौन सा खिलाड़ी किस टीम का है। तो दोस्तों अगर बात करें अपने पहले ऑप्शन की, तो पहला ऑप्शन है एंजेलो मैथ्यूज़। दोस्तों 2015 की जो टीम थी उसमें एंजेलो मैथ्यूज़ आपके दिल्ली डेयरडेविल्स की तरफ से खेल रहे थे। तो पहला ऑप्शन आपका एक से ही मिल जाएगा। अगर दोस्तों बात करें आपके रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर जो सेकंड ऑप्शन है उससे आपके दिनेश कार्तिक हो जाएंगे। और मुरली विजय की अगर बात करें तो वो किंग्स इलेवन पंजाब की तरफ से थे और इरफान पठान आपके चेन्नई सुपर किंग्स की तरफ से थे। तो दोस्तों अगर हम ऑप्शन की बात करें तो हमारा दोस्तों आप देख सकते हैं कि फर्स्ट ऑप्शन है जिसमें एक दो तीन चार हो जाएगा, तो इसलिए दोस्तों हमारा ऑप्शन ए आपका करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों है हमारा कि बैंक में जमा की गई जो रकम होती है जिसे पूर्व निर्धारित समय अवधि से पूर्व आहरित नहीं किया जा सकता है दोस्तों, तो ऐसी जो हमारी मतलब इसे क्या कहते हैं, इस तरह की जो हमारा जो रकम जो हम लोग जमा करते हैं ऐसी रकम दोस्तों क्या कहलाती है। ऑप्शन एक है आपका करंट डिपॉजिट मतलब चालू जमा, सेकंड बचत बैंक जमा, तीसरा है दोस्तों सावधि जमा, या फिर चौथा बिना लाग लपेट का खाता। दोस्तों अगर बात करें इसके सही आंसर की तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सावधि जमा। दोस्तों सावधि जमा जो हमारा अकाउंट होता है उसमें जो हम जैसी भी जो भी हमारी जो है अमाउंट हम जमा करते हैं तो उसको एक निश्चित समय से पहले दोस्तों उसको हम आहरित नहीं कर सकते हैं। दोस्तों अगर दोस्तों चालू खाता की बात करें, जो चालू जमा होता है हमारा दोस्तों, तो इसमें हम जो है एक व्यक्ति किसी भी समय जो है व्यक्ति जमा भी कर सकता है धनराशि और उसे निकाल भी सकता है, और जो भी हम जमा करते हैं दोस्तों उस पर बैंक कुछ जो है ब्याज देती भी है, या मान लीजिए अगर हम बैंक से लोन ले लेते हैं तो उस पर वो हमसे ब्याज ले लेती है, अगर हम जमा करते हैं तो हमें ब्याज देती भी है। और जो दोस्तों हमारा बचत बैंक खाता है इसमें जो बैंक है वो जनता को बचत खाता में ब्याज देती है। दोस्तों अगले प्रश्न की अगर और बढ़ें दोस्तों हम, तो दोस्तों चौथा प्रश्न है हमारा, उपाय एवं युक्तियां आरबीआई के द्वारा प्रावधान किए गए अग्रिमों का भार है। अब दोस्तों अगर इसके सही ऑप्शन की बात करें तो इसका दोस्तों जो ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों वो बैंकों के लिए हो जाएगा कि जो आरबीआई है तो दोस्तों बैंकों के लिए जो है जो है यहाँ पर ये प्रावधान लेकर के आती है। अगले प्रश्न की ओर अगर दोस्तों हम बात करें, हमारा जो पांचवा प्रश्न है, पांचवा प्रश्न दोस्तों बन जाता है आपका कि संघीय सरकार के करों में कौन सा सर्वोच्च वार्षिक आमद देता है। Which of the following union government taxes gives the highest annual yield. तो दोस्तों अगर पहले ऑप्शन की बात करें तो पहला ऑप्शन आपका सीमा शुल्क है, दूसरा आबकारी शुल्क, तीसरा कॉरपोरेशन कर तथा आय कर, या चौथा आपका जो है वो संपत्ति कर या इंटरेस्ट कर तथा उपहार कर की में आ जाता है। तो दोस्तों अगर सही ऑप्शन की बात करें तो दोस्तों ऑप्शन हमारा तीसरा सही हो जाएगा दोस्तों, option C corporation tax and income tax. दोस्तों अगर हम 2017 की बात करें, 2017 में जो कारपोरेट कर जो आपसे लिया जा रहा था दोस्तों वो पहले 30.1 था, लेकिन उसको 2017 में दोस्तों 25.1 जो है कर दिया गया था। दोस्तों ये बात याद रखिएगा कि दो जो है इस तरह के कर में कब बदलाव किया गया, तो दोस्तों 2017 में किया गया था।
दोस्तों अगर अगले प्रश्न की बात करें तो अगला प्रश्न बनता है हमारा कि निम्न में से क्या व्यक्ति स्वातंत्र्य का संरक्षण करता है। दोस्तों ये आपके पॉलिटी से रिलेटेड क्वेश्चन है और बहुत ही इंपॉर्टेंट QUESTIONS में आता है। इससे आपके लगभग तीन से चार टॉपिक्स भी क्लियर हो जाएंगे। दोस्तों अगर बात करें हम लोग कि कौन सा हमारा जो है इसमें आता है, तो दोस्तों ऑप्शन आपका हो जाएगा इसमें ऑप्शन सी दोस्तों सही हो जाएगा, जिसे हम लोग हबीस कॉर्पस कहते हैं। अगर हिंदी में बात करें तो बंदी प्रत्यक्षीकरण दोस्तों कहते हैं। अब दोस्तों बंदी प्रत्यक्षीकरण की अगर बात की जाए तो दोस्तों आपके जो है अनुच्छेद जो है दोस्तों बत्तीस में इसका प्रावधान है, थर्टी टू में इसका प्रावधान दिया गया है, जिसमें मतलब ये बात बताई गई है कि मतलब किसी को भी मतलब मान लीजिए अगर अवैध रूप से बंदी बना लिया गया है तो मतलब ये कारण पूछा जाता है कि आपने जो है किस अधिकार से मतलब उसको बंदी बना लिया गया है, और उसको एक निश्चित समय में जो भी उसका निश्चित समय मतलब जहाँ का वो रहने वाला है वहाँ पर आप अगर उस किसी को भी अगर आप बंदी बना लेते हैं या आप मान लीजिए अरेस्ट करते हैं तो उसकी जानकारी वहाँ तक पहुँचानी होती है। दोस्तों अगर अगली बात की जाए अगले प्रश्न की ओर, तो अगला प्रश्न दोस्तों हमारा बनता है कि what is zero hour, मतलब शून्य काल दोस्तों क्या है। तो अगर पहले ऑप्शन की बात करें, पहला ऑप्शन है कि जब विपक्ष के प्रस्तावों पर विचार होता है, दूसरा जब सर्वाधिक महत्व के विषयों को उठाया जाता है, तीसरे की बात करें कि प्रातःकालीन तथा अपराह्न सत्रों के बीच का अंतराल, और चौथे की अगर बात करें कि जब लोकसभा में धन विधेयक प्रस्तुत किया जाता है। तो दोस्तों इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों, सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी। दोस्तों शून्यकाल आपका जो होता है वो दोपहर के 12 बजे से लेकर के 1 बजे के बीच का समय होता है। अर्थात जो है मतलब दोपहर के जो 12 बजे होते हैं वहाँ से जब आरंभ होने के बाद में 12 से 1 मतलब 12 बजे शुरुआत होती है और 1 बजे आपका शून्यकाल समाप्त हो जाता है। तो 12 से 1 बजे का जो दोपहर का समय होता है वो शून्यकाल के अंतर्गत दोस्तों आता है। अब दोस्तों अगर हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ें, अगला प्रश्न हमारा दोस्तों ये है कि कोई विधेयक धन विधेयक है, ये बात दोस्तों इसका निर्णय दोस्तों कौन लेता है कि कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं है। तो दोस्तों अगर इस इसके करेक्ट ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन बी आपका दोस्तों करेक्ट हो जाएगा, लोकसभा स्पीकर। दोस्तों लोकसभा स्पीकर जो है आपका धन विधेयक के बारे में बताता है कि मतलब ये कोई भी विधेयक धन विधेयक होगा या नहीं होगा, ये लोकसभा स्पीकर आपका बताता है। और दोस्तों ये जो आपका धन विधेयक है ये लोकसभा अध्यक्ष के सामने ही उसको जो है सबमिट किया जाता है या उसको पहले एक बार उसके सामने इस बात भेजा जाता है कि प्रस्ताव के यहाँ ये धन विधेयक होगा या नहीं होगा। दोस्तों अगर अनुच्छेद की बात करें तो ये अनुच्छेद आपके 110 का जो है दोस्तों ये अनुच्छेद आपका 110 की बात इस जो है इसमें की गई है धन विधेयक के बारे में। अब दोस्तों अगर अगले प्रश्न की ओर बढ़ें कि मनसबदारी प्रथा किसके द्वारा लागू की गई थी, तो दोस्तों मनसबदारी अगर प्रथा की पहले हम बात कर लेते हैं तो दोस्तों ये पहले ही बात तो ये है कि ये दो प्रकार की होती थी। पहला जो प्रकार था मनसबदारी प्रथा का दोस्तों वो जातवाद पे आधारित था और दूसरा दोस्तों संवाद था। अब दोस्तों बात करें अगर कि इसकी शुरुआत किसने की, तो दोस्तों इसकी शुरुआत मुगल सम्राट अकबर के द्वारा 1575 में 1575 में दोस्तों इसकी शुरुआत की गई थी। अब अगर दोस्तों बात करें, मैंने आपको दो बातें बताई कि जात, तो दोस्तों जात में जो लोग प्रशासनिक पद की श्रेणी में आते थे वो पहली कैटेगरी में आते थे, और जो दोस्तों दूसरी अगर हम कैटेगरी बात करें तो दूसरी कैटेगरी उन लोगों को बनाया गया था, दूसरी कैटेगरी में रखा गया था जो सैनिक दल के अंतर्गत आ जाते थे। दोस्तों अगर अगले प्रश्न की बात की जाए कि अगला प्रश्न दोस्तों हमारा क्या है, अगला प्रश्न हमारा दोस्तों बनता है कि सिंधु सभ्यता का प्राचीन बंदरगाह कौन सा था। तो दोस्तों अगर प्राचीन बंदरगाह की बात करें कि सिंधु सभ्यता का दोस्तों प्राचीन बंदरगाह कौन सा था, तो दोस्तों वो आपका था लोथल। लोथल बंदरगाह दोस्तों आपका जो है प्राचीन बंदरगाह था। और दोस्तों अगर बात करें आपका जो है लोथल ये बंदरगाह कहाँ पर है या कहाँ पर था, तो अगर बात की जाए दोस्तों ये गुजरात के अहमदाबाद ज़िले में दोस्तों एक नदी है भोगवा नदी, वहाँ पर दोस्तों ये आपका लोथल बंदरगाह बनाया गया था। अब दोस्तों अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं कि give the correct chronological order. दोस्तों मतलब हमें सही क्रम के अनुसार एक काला आप देख सकते हैं कि सही कालानुक्रम दीजिए, मतलब एक सीक्वेंशियल आपको वे में एक सही क्रम के अनुसार आपको इनको व्यवस्थित करना है। तो दोस्तों आपके ऑप्शंस हैं सामुदायिक अवार्ड, उसके बाद साइमन कमीशन, प्रथम गोलमेज सम्मेलन तथा आपका गांधी इरविन समझौता। दोस्तों अगर बात की जाए कि आपका जो है सबसे पहले दोस्तों क्या आया, सबसे पहले दोस्तों आपका आया साइमन कमीशन। साइमन कमीशन दोस्तों 1900 आपका जो है 27 ईस्वी में जो है ये आपका लाया गया साइमन कमीशन। अब सामुदायिक अवार्ड की अगर बात की जाए दोस्तों तो आपका जो है दोस्तों सामुदायिक अवार्ड, ये भी आप इसके बारे में बाद में चर्चा करते हैं। पहले अगर हम गोलमेज सम्मेलन की बात करें तो दोस्तों 1930 से शुरुआत की गई इसकी। दोस्तों अगर गांधी इरविन समझौते की बात की जाए तो ये पाँच मार्च आपका पाँच मार्च 1931 से शुरुआत किया गया। तो सामुदायिक दोस्तों आपका आखिरी में, इसलिए आपका करेक्ट ऑप्शन दोस्तों जो हो जाएगा वो ऑप्शन आपका डी हो जाएगा कि सबसे पहले आपका दो, फिर तीन, फिर चार, फिर एक। अगले प्रश्न की ओर दोस्तों अगर बढ़ें कि भारत ने पुर्तगालियों से गोवा को मुक्त कराया। दोस्तों अभी आप जानते हैं कि अभी कुछ महीने पहले ही गोवा दिवस भी मनाया गया था। गोवा का जो स्वतंत्रता दिवस था अभी 19 दिसंबर को मनाया गया था। तो 19 दिसंबर को ही 1961 में, 19 दिसंबर 1961 को, 19 दिसंबर 1961 को दोस्तों आपका जो है ये गोवा दिवस मनाया गया था।
अगले प्रश्न की अगर दोस्तों बात की जाए कि एक खगोलीय इकाई निम्न के बीच औसत दूरी होती है, मतलब किसके बीच की औसत दूरी को दोस्तों खगोलीय इकाई कहा जाता है? तो दोस्तों ऑप्शंस आपके दिए हुए हैं पृथ्वी तथा सूर्य, पृथ्वी तथा चंद्रमा, बृहस्पति तथा सूर्य या प्लूटो तथा सूर्य। तो दोस्तों आपका करेक्ट ऑप्शन जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका पहला ऑप्शन, पृथ्वी तथा सूर्य की जो बीच की दूरी होती है उसे दोस्तों खगोलीय दूरी के बारे में हम लोग खगोलीय दूरी मानते हैं। अगर दोस्तों खगोलीय दूरी की बात की जाए तो लगभग 150 मिलियन, 150 मिलियन किलोमीटर्स दोस्तों आपका जो है ये इतने जो है आपका यूनिट रहता है एक खगोलीय दूरी के बारे में उसके बराबर। दोस्तों अगले प्रश्न की अगर बात की जाए, जो अगला प्रश्न हमारा है वो ये है कि कौन सा ग्रह सूर्य की एक परिक्रमा करने में अधिकतम समय लेता है। तो दोस्तों एक बात हमेशा याद रखिए कि जो भी ग्रह आपका एक तरीके से आप देख सकते हैं, अगर ऑप्शंस की बात की जाए तो यहाँ पर आपका सही ऑप्शन हो जाएगा बृहस्पति। अब दोस्तों बात ये करते हैं कि जो भी ग्रह आपका दूर होगा, जितना दूर रहेगा जो है सूर्य से, उतना ज़्यादा उसको दोस्तों समय लगेगा उसकी एक परिक्रमा को करने में। तो अगर दोस्तों हम यहाँ पर देखें ध्यान से तो आपका बृहस्पति जो है आपका सबसे दूरी पर है यहाँ पर, तो इस वजह से वो सबसे ज़्यादा समय लेगा। और एक बात दोस्तों और याद रखिए कि अगर सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह पूछा जाए तो दोस्तों वो भी आपका बृहस्पति हो जाएगा, जो कि दोस्तों सूर्य से पाँचवें नंबर पर है। दोस्तों सूर्य से पांचवां स्थान है इसका, अगर हम बात करें सूर्य से पाँचवें नंबर पर, और सूर्य का सबसे बड़ा जो है ये ग्रह है। अगले प्रश्न की ओर दोस्तों अगर बढ़ते हैं तो अगला प्रश्न आपका आया था, फ्रेंच ओपन 2015 का पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? दोस्तों अगर बात करें इसकी तो दोस्तों इसका सेकंड ऑप्शन एकदम सही हो जाएगा दोस्तों। स्टैन आपका स्टान वॉवरिंका जो थे उन्होंने फ्रेंच ओपन 2015 का दोस्तों खिताब जीता था। अगली अगर अगले प्रश्न की ओर दोस्तों बढ़ते हैं तो अगला प्रश्न हमारा बन जाता है कि यदि आप तूतीकोरिन, पारादीप, कंडला, मंगलौर ये सब इन सब जगहों पर जाते हैं तो दोस्तों आपको कहाँ नहीं जाना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर हम बात करें कि हमें कहाँ नहीं जाना पड़ेगा तो ऑप्शन आपका उड़ीसा हो जाएगा दोस्तों। अब दोस्तों अगर हम बात करें कि हमें उड़ीसा क्यों नहीं जाना पड़ेगा तो दोस्तों अगर हम इन सभी की बात करें, आपका जो तूतीकोरिन है, पारादीप, कांडला या मंगलौर है, ये सभी दोस्तों आपके जो है ये अरब सागर से सटे हुए हैं, जबकि आपका जो ये उड़ीसा है ये आपका पश्चिम बंगाल से सटा हुआ है, इस वजह से हम यहाँ पर हमें यहाँ नहीं जाना पड़ेगा। अगले प्रश्न की बात करें कि किसान टीवी जो आपका है वो उसकी घोषणा कब की गई, किस बजट में की गई थी दोस्तों? तो अगर हम इसकी बात करें तो आपका जो है ये 2014 और 15, ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। 2014-15 में दोस्तों इसकी घोषणा की गई थी।
अगले प्रश्न की ओर दोस्तों अगर हम बढ़ते हैं कि अगला प्रश्न हमारा बना था कि भारत के उत्तरी मैदानों के वृहत क्षेत्र में प्रसरित मृदा कौन सी है। तो दोस्तों अगर इसके सही ऑप्शन की बात करें तो दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा काली मिट्टी हो जाएगा दोस्तों। और ये आप याद रखिए कि ये लगभग 22% लोग, लगभग दोस्तों 22% के आसपास ये जो है आपकी मृदा पाई जाती है। अगली बात करें अगर दोस्तों हम कि निम्न में से कौन सा एक अर्धचालक है, तो अर्धचालक की अगर बात करें दोस्तों तो इसका सही ऑप्शन ऑप्शन सी हो जाएगा सिलिकॉन। और दोस्तों एक बात और याद रखिएगा कि सिलिकॉन आपका एक अर्धचालक के साथ साथ एक अधातु तत्व भी है जी। और इसका दोस्तों एक इम्पॉर्टेंट फैक्ट और बन जाता है दोस्तों इससे कि आपका जो कंप्यूटर के चिप बनाए जाते हैं, जैसे हम इंटीग्रेटेड सर्किट आईसी जो है कहते हैं, तो वो दोस्तों किससे बनी होती है, तो वो भी आपकी दोस्तों सिलिकॉन से ही बनाई जाती है। अगले प्रश्न की ओर दोस्तों अगर हम बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा महायान बौद्ध धर्म तथा हीनयान बौद्ध दर्शन के बीच सर्वाधिक बुनियादी अंतर है, तो दोस्तों उन लोगों में एक सबसे बड़ा अंतर दोस्तों ये था कि उन्होंने अगर बुनियादी अंतर की बात दोस्तों की जाए तो उन्होंने आपके अहिंसा पर दोस्तों बल दिया था। उन्होंने इसलिए आपका ये जो ये अंतर हो जाएगा दोस्तों वो आपका ये अहिंसा पर बल वाली बात हो जाएगी। अगले प्रश्न की ओर दोस्तों अगर बढ़ते हैं कि आपके दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे आपका एक रीजनिंग में भी QUESTIONS आते हैं, उसी तरीके से एक क्वेश्चन ये बना हुआ है दोस्तों आपका, इसमें जो है सामान्य जानकारी में इन्होंने दिया है कि एजर्शन एक है और एक रीज़न है कि sucrose is sweet in taste, मतलब जो सुक्रोज होता है वो स्वाद में मीठा होता है और सुक्रोज जो है वो इन्वर्टेज किण्वक जो जीवित तंत्र में मौजूद होते हैं के द्वारा ग्लूकोज तथा फ्रक्टोज में रूपांतरित हो जाता है। तो दोस्तों अगर हम इसकी बात करते हैं तो आपका इसमें दोस्तों आपका जो सही ऑप्शन हो जाएगा, अगर हम दोस्तों सबसे पहली बात करें कि देखिए अगर सुक्रोज जो है वो स्वाद में मीठा तो होता है, ये बात तो एकदम सही है, लेकिन जो आपका सेकंड ऑप्शन है दोस्तों वो उसका स्पष्टीकरण नहीं कर पा रहा है, इसलिए आपका डी जो है ऑप्शन दोस्तों सही हो जाएगा। Both and B are correct, ये करेक्ट तो हैं लेकिन जो आपका स्टेटमेंट दिया हुआ है वो सही स्पष्टीकरण नहीं कर पा रहा है। अगले प्रश्न की ओर दोस्तों अगर हम बढ़ते हैं तो अगला प्रश्न हमारा दोस्तों यहाँ से दोस्तों आपको चार तरह की प्रक्रिया जो है उनके बारे में आप समझ जाएंगे कि अगर हम बात करें यहाँ पर हमें सुमेलित करना है इनको, तो दोस्तों अगर हम बात करें वाष्पन की तो दोस्तों हमारा जो वाष्पन हो जाएगा, वाष्पन दोस्तों किसे कहते हैं कि जब द्रव जो है आपका गैस में परिवर्तित हो जाता है दोस्तों तो आपका वो बन जाता है वाष्पन की क्रिया उसको कहलाती है। तो दोस्तों अगर हम बात करें इसमें जो है आप देख सकते हैं कि द्रव से गैस आपका बन रहा है, ये आपका वाष्पन हो जाएगा। ऊर्ध्वपातन की अगर बात करें दोस्तों कि तो एक बात याद रखिए कि जब भी हम किसी जो है दोस्तों ठोस को गर्म करें और वो द्रव में ना बदले, वो सीधे गैस में बदल जाए तो वो क्रिया ऊर्ध्वपातन कहलाती है, जिसका दोस्तों एग्जाम्पल कपूर आमतौर पर बहुत ज़्यादा जाना जाता है, आपने सुना होगा। तो अगर हम बात करें इसकी तो दोस्तों इसका ऑप्शन हो जाएगा कि ठोस का सीधे गैस में परिवर्तन। हिमीकरण, देखिए हिम माने दोस्तों बर्फ़ होता है। तो दोस्तों अगर आप जैसे मान लीजिए पानी रख देते हैं और पानी आपका जो है जब आप मान लीजिए फ्रिज फ्रिज आप यूज़ करते हैं रेफ्रिजरेटर, और उसमें आप पानी रखते हैं, वो लिक्विड होता है, उसके बाद वो बर्फ़ में बदल जाता है, तो दोस्तों वो क्या बन जाता है दोस्तों, ठोस बन जाता है। मतलब द्रव का दोस्तों ठोस में जब परिवर्तन हो जाएगा तो वो हिमीकरण कहलाएगा। और गलन मतलब जब कोई चीज़ गल जाती है, अर्थात जब ठोस दोस्तों गल के द्रव में बदल जाए तो वो आपका बन जाता है गलन अवस्था कहलाती है। तो इसका मतलब आपका यहाँ पर ऑप्शन दोस्तों जो सही हो जाएगा, अगर हम देखें तो आपका ऑप्शन दोस्तों सही हो जाएगा। एक मिनट मैं इसको दोस्तों दोबारा मैच कर लेता हूँ। आपका वाष्पन जो था वो आपका द्रव का गैस से मिल रहा था, तो आपका ये पहला ऑप्शन हो जाएगा। अगर ऊर्ध्वपातन की बात की जाए, मतलब ठोस से सीधे गैस में बदल जा रहा है, हिमीकरण में आपका द्रव का ठोस में परिवर्तन हो जाता है और गलन में आपका दोस्तों ठोस का द्रव में परिवर्तन हो रहा है। तो अगर हम दोस्तों देखते हैं इसके करेक्ट ऑप्शन की ओर, तो ये दोस्तों ऑप्शन आपका हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट दोस्तों ऑप्शन की ओर अगर हम बढ़ते हैं, क्वेश्चन की ओर दोस्तों, सॉरी दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि रासायनिक रूप से शुष्क बर्फ दोस्तों क्या कहलाती है। तो दोस्तों ऑप्शन अगर देखें, पहला ऑप्शन है शुद्ध अशुद्ध जल में बनी बर्फ, सेकंड ऑप्शन है दोस्तों आपका ठोस कार्बन डाइऑक्साइड, तीसरा ऑप्शन ठोस सल्फर डाइऑक्साइड और चौथा ऑप्शन है आपका जो है अधोतापक्रम पर रखी बर्फ। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो आपका हो जाएगा ठोस कार्बन डाइऑक्साइड गैस। जो आपका दोस्तों जो है ये सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड गैस होती है वो आपकी केमिकली अगर हम देखें रासायनिक रूप से तो शुष्क बर्फ के रूप उसको जाना जाता है। अगले प्रश्न की ओर दोस्तों अगर हम बढ़ते हैं, अगला प्रश्न हमारा बनता है कि मानव लाल रक्त कणिका, जिसे हम आरबीसी रेड ब्लड सेल्स के नाम से भी जानते हैं, का औसत जीवन काल दोस्तों कितना होता है। तो अगर औसत जीवन काल की बात करें दोस्तों तो उसका औसत जीवन काल होता है 120 दिन दोस्तों होता है। और एक बात दोस्तों और याद रखिए कि आरबीसी की जो मृत्यु होती है, इससे बहुत से अलग-अलग प्रश्न दोस्तों बन जाते हैं। मैं इस टॉपिक, ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आरबीसी, सबसे पहली बात होगी कि औसत जो इसका एज है, जो जीवन काल है, वो 120 दिन है। दूसरी बात अगर करें कि जो आरबीसी की मृत्यु होती है दोस्तों वो आपके यकृत और प्लीहा में होती है। जी, आपके यकृत और प्लीहा में इनकी मृत्यु होती है। अगर हम बात करें कि इनकी जो मृत्यु होती है वो यकृत और प्लीहा में हो जाती है। दोस्तों अगला प्रश्न अगर हम इसी से देखें कि और क्या बन जाता है, तो दोस्तों चूंकि इनकी मृत्यु हो जाती है यकृत और प्लीहा में, इसी वजह से यकृत और प्लीहा को आरबीसी का कब्रिस्तान भी कहा जाता है।
अब दोस्तों एक प्रश्न अगर हम चूँकि लाल रक्त कणिकाओं की बात आई है तो दोस्तों अगर हम बात करें कि हीमोग्लोबिन की इसी से रिलेटेड है, तो हीमोग्लोबिन में दोस्तों अगर हीम का मतलब समझे तो वो आयरन होता है। और दोस्तों अगर हम अगर चूंकि आरबीसी की बात आई है तो एक क्वेश्चन मान लीजिए अगर आपसे डब्ल्यूबीसी की अगर बात पूछ लेता है तो दोस्तों डब्ल्यूबीसी के लिए उनका जो कार्य रहता है कार्यकाल वो दो से जो चार दिन ही लगभग जो है जीवन काल दोस्तों औसत रहता है। अगले प्रश्न की ओर अगर बढ़ें कि यातायात को रोकने के लिए यातायात संकेतों में लाल प्रकाश का ही उपयोग दोस्तों क्यों किया जाता है, ये अच्छा क्वेश्चन है। तो दोस्तों ऑप्शन देखें अगर इसके हम कि यह दूरदृष्टि दोषों के दोष के लोगों के लिए भी दृश्य है, आंखें लाल रंग के प्रति अधिक संवेदी होती हैं, या कम से कम प्रकीर्णित होता है तथा आसानी से लंबी दूरी पर से भी सूचित हो सकता है, या आपका नेक्स्ट है यह आँख को बहुत सुखदाई है। दोस्तों अगर अगर हम ध्यान से देखें तो ऑप्शन इसका जो है वो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा कि हम इसको मतलब ये पहली बात तो इसका प्रकीर्णन जो है इसका फैलाव बहुत कम से कम होता है, इस वजह से हम इसको हम दूर से देख सकते हैं, इसलिए आपका ऑप्शन सी जो है यहाँ पर दोस्तों करेक्ट हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर दोस्तों अगर हम बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है आपका कि कुकिंग गैस एक मिश्रण है। अगर कुकिंग गैस मतलब जो जिसमें हम दोस्तों खाना बनाने वाली जो गैस आपके घरों में पाई जा जो है हम लोग उसका यूज करते हैं, तो दोस्तों इसका अगर ऑप्शंस देखें इसके हम कि पहला ऑप्शन है कार्बन मोनोऑक्साइड एवं कार्बन डाइऑक्साइड। दोस्तों ये तो पहला ऑप्शन तो बिल्कुल नहीं हो सकता है आपका, क्योंकि कार्बन मोनोऑक्साइड जहरीली गैसों में आती है, इसका तो यूज़ ही नहीं हो सकता है। ब्यूटेन तथा प्रोटेन प्रोपेन, मीथेन और एथिलीन तथा कार्बन डाइऑक्साइड तथा ऑक्सीजन। दोस्तों अगर आप ध्यान से देखिए कि कुकिंग गैस पहला दोस्तों ऑप्शन इसलिए भी नहीं हो सकता है दोस्तों, अगर आप देखिए तो कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ पर आ गया है और कार्बन डाइऑक्साइड कभी भी दोस्तों आग को जलने में सहायक नहीं है, बल्कि वो आग को बुझाने में सहायता करती है। अगर ऑप्शन डी की बात करें दोस्तों तो देखिए ये आपका ऑप्शन गलत हो गया, ऑप्शन डी में भी कार्बन डाइऑक्साइड आया है दोस्तों, ये भी गलत हो जाएगा। अगर हम दोस्तों बात करें ऑप्शन अपने बी और सी में तो आपको ऑप्शन बी दोस्तों सही हो जाएगा कि ब्यूटेन और प्रोपेन गैस हमारी जो है रसोई गैस में पाई जाती हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है, मेरे ख्याल से मैंने अपनी पूरी कोशिश की है इसमें सारे प्रश्न को अच्छे से एक्सप्लेनेशन देने का भी, तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही हो तो दोस्तों आप उसे ज़रूर मैक्सिमम लोगों तक शेयर कर दीजिए ताकि ये अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचे और उसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को उसका फ़ायदा मिल पाए। और अगर अच्छी भी लग रही हो तो प्लीज़ आप उसे जो है लाइक भी ज़रूर करें दोस्तों। और अगर चैनल को सब्सक्राइब आप कर लेते हैं तो मैं जो नेक्स्ट वीडियो लेकर के आऊँगा दोस्तों, जो इसका नेक्स्ट टॉपिक रहेगा अलग जो है, क्योंकि इसमें दोस्तों मैं आपको बता दूं इसमें पांच पार्ट होते हैं और लगभग एक पोर्शन में चालीस प्रश्नों का जो है एक खंड होता है। तो इससे रिलेटेड मैं अगला खंड भी लेकर के आऊँगा आपके लिए जो है, तो आप ज़रूर उम्मीद करूँगा कि आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और अगली वीडियो को भी ज़रूर देखेंगे। दोस्तों बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। दोस्तों तो अगला प्रश्न आपका हो जाता है कि पौधे का कौन सा भाग केसर के रूप में प्रयोग किया जाता है या उपयोग किया जाता है। तो दोस्तों अगर इसका ऑप्शन देखें, पहला ऑप्शन है सेपल्स मतलब बाह्यदल या पंखुड़ी, पुंकेसर या फिर वर्तिका या वर्तिकाग्र। दोस्तों अगर इसके सही ऑप्शन की बात करें, इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो दोस्तों लास्ट हो जाएगा कि वर्तिका तथा वर्तिकाग्र। तो वर्तिका और जो वर्तिकाग्र हैं आपके दोस्तों, इनका प्रयोग आपके केसर के रूप में किया जाता है। अब दोस्तों अगर हम केसर की बात करें कि केसर को अंग्रेजी में क्या कहते हैं दोस्तों, तो दोस्तों केसर को अंग्रेजी में सैरन कहा जाता है दोस्तों, सैरन जी, सैरन कहा जाता है। और ये आप कल आपको जो है अगर बात करें कि ये आपको ज़्यादा कहाँ पाया जाता है, तो आपके ये साउथ यूरोप में आपको ये ज़्यादा पाया जाएगा। अगले प्रश्न की ओर दोस्तों अगर बढ़ें कि जो सीपीयू है उसका कार्य निष्पादन प्रायः मापा जाता है। पहली यूनिट आपकी दी हुई है जीबी, दूसरी है मेगाहर्ट्ज़, तीसरी है एमआईपीएस और चौथी है दोस्तों बॉड रेट। तो दोस्तों अगर इसके हम सही आंसर की बात करें तो दोस्तों हो जाएगा वो मेगाहर्ट्ज़ हो जाएगा और यही आपका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। अगले प्रश्न की ओर अगर दोस्तों बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपका है कि मधुबनी लोक चित्रकला की एक शैली निम्न में से भारत के किस राज्य में लोकप्रिय है? पहला ऑप्शन है दोस्तों आपका उत्तर प्रदेश, दूसरा राजस्थान, तीसरा मध्य प्रदेश और चौथा बिहार। तो दोस्तों अगर सही ऑप्शन की बात करते हैं इसके, तो दोस्तों मधुबनी आपका बिहार की लोक चित्रकला से संबंधित है दोस्तों। और प्रारंभ में दोस्तों ये रंगोली के रूप में जो है इसको पहले इसका प्रचार प्रसार किया गया था और उसके बाद में फिर इससे रिलेटेड कुछ लोगों ने अपने कुल देवता के चित्रण का भी इसमें जो है प्रयोग किया है। तो ये एक आपकी जो शैली हो जाती है वो दोस्तों मधुबनी जो शैली है आपकी वो बिहार से संबंधित है। अगले प्रश्न की ओर दोस्तों अगर हम बढ़ जाते हैं तो अगला प्रश्न हमारा बन जाता है कि बोको हरम इस्लामिक उग्रवादी दल निम्न में से किस देश की सरकार के साथ संघर्ष में संलग्न है? तो दोस्तों अगर इसकी बात करें तो इसका दोस्तों करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा नाइजीरिया दोस्तों हो जाएगा ये आप। और नाइजीरिया जो है आपका दोस्तों ये अफ्रीकी देशों से रिलेटेड आपका है। ये जो आ, मतलब अफ्रीकी देश जो आपके उत्तरी अफ्रीकी देश हैं इनमें जो एक मतलब आतंकी संगठन है उसको उस रूप में इसको जाना जाता है, ये आपका बोको हरम। अगले प्रश्न की ओर दोस्तों अगर हम बढ़ें, अगला प्रश्न आपका है जो कि दोस्तों ये कर, आपका उस समय करंट अफेयर्स के रिलेटेड क्वेश्चन आया था आपका कि recently union government has launched Pradhan Mantri Suraksha Bima Yojana, what is the amount of premium per annum for this scheme. मतलब संघ सरकार के द्वारा जो है हाल ही में प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना प्रारंभ की गई थी। इस योजना के लिए प्रतिवर्ष प्रीमियम की राशि क्या थी? तो दोस्तों अगर हम इसकी प्रीमियम की राशि की बात करें तो दोस्तों इसके प्रीमियम की राशि थी बारह वर्ष।
दोस्तों अगर इस योजना की बात करें तो यह योजना जो है 18 से 70 वर्ष के लोगों के लिए थी और इसमें जो है अगर कोई भी व्यक्ति मान लीजिए दुर्घटना में उसकी मौत हो जाती है या वो फिर किसी हादसे में पूर्ण विकलांगता का शिकार हो जाता है तो उसे दोस्तों दो लाख रुपए की जो है धनराशि दोस्तों उसको जो है प्रदान की जाती। उसके एक तरीके से ये प्रावधान था कि जो है आपको दो लाख रुपए की धनराशि प्रदान की जाएगी। और दोस्तों अगर इस योजना की शुरुआत की बात करें हम तो दोस्तों योजना की शुरुआत जो आपकी हुई थी वो एक जून 2015 से की गई थी, जिसको बाद में आगे चल के दोस्तों एक जून 2015 में दोस्तों इसकी शुरुआत की गई थी और इसको आगे चल के जो है दोस्तों 31 मई 2016 तक इसको आगे बढ़ाया गया था और भविष्य में भी ये योजना आपकी चल रही है। दोस्तों अगले प्रश्न की अगर बात करें हम लोग कि पारिस्थितिकी विज्ञान जो व्यवहार करता है वो उसमें किस मतलब किससे संबंधित है ये, तो पहला ऑप्शन है पक्षियों के विषय में, दूसरा कोशिका निर्माण के विषय में, तीसरा जैविक तथा उनके पर्यावरण के बीच संबंधों के विषय में और चौथा है आपका ऊतकों विषय, ऊतकों के विषय में। दोस्तों सही ऑप्शन की बात की जाए तो जैविक और उनके पर्यावरण के बीच जो संबंध है उनके विषय में जब भी बात की जाएगी तो पारिस्थितिकी विज्ञान के व्यवहार के अंतर्गत आएगा। दोस्तों अगले प्रश्न की ओर दोस्तों बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है आपका कि निम्नलिखित में से किस देश ने 2014 आपका जो फीफा विश्व कप था उसे किसने जीता था? तो दोस्तों अगर इसके हम सही ऑप्शन की बात करते हैं कि किसने जीता था तो इसका सही ऑप्शन दोस्तों हो जाएगा जर्मनी ने दोस्तों 2014 का फीफा विश्व कप आपका जीता था। और दोस्तों अगर बात करें कि ये किसके इसके मध्य हुआ था तो दोस्तों ये आपका ब्राज़ील के साथ में जो है इसका मैच हुआ था, जिसमें ब्राज़ील को मतलब हार का सामना करना पड़ा था और जर्मनी आपका जीत गया था दोस्तों। अब उसकी बात करते हैं अगले प्रश्न की ओर अगर हम बढ़ें कि भारत के प्रथम फील्ड मार्शल कौन थे, तो दोस्तों इसका अगर ऑप्शंस की बात करते हैं कि पहला वैद्य, दूसरा के एम करियप्पा, तीसरा है आपका दोस्तों सुंदर जी और चौथे की अगर हम बात करें तो एस एच एफ जे मानेकशा। तो दोस्तों अगर सही ऑप्शन की बात करते हैं तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन हो जाएगा आपका लास्ट ऑप्शन जो है ये आपका हो जाएगा एस एच एफ जे मानेकशा। दोस्तों याद रखिए एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको थोड़ा समझने की ज़रूरत है। इसमें पूछा गया है कि भारत के प्रथम फील्ड मार्शल, दोस्तों यहाँ पर ये नहीं पूछा गया है कि स्वतंत्र भारत के। दोस्तों अगर यही प्रश्न इस तरह से बनता कि स्वतंत्र भारत के आपके जो प्रथम कमांडर इन चीफ थे वो कौन थे, तो वो आपका दोस्तों तब उस कंडीशन में दोस्तों आपका प्रश्न जो हो जाता वो ये सही हो जाता के एम करियप्पा। लेकिन यहाँ पूछा गया था कि भारत के प्रथम फील्ड मार्शल कौन थे, तो आपका ऑप्शन डी दोस्तों सही हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर दोस्तों अगर हम बढ़ें, अगला प्रश्न हमारा बन जाता है कि एसबीआई की प्रथम महिला अध्यक्ष हैं। उस समय की दोस्तों ये बात कही गई है, तो उस समय अगर उस समय जिस समय ये एग्जामिनेशन पेपर आपका ये एग्जामिनेशन परीक्षा ये हुई थी, अगर उस समय की दोस्तों हम बात करें तो उस समय ये आपकी उस समय आपकी अरुंधति भट्टाचार्य जी वहाँ पर प्रेजेंट टाइम में एसबीआई की प्रथम महिला अध्यक्ष उस समय दोस्तों बनी थी। और दोस्तों इस समय की अगर अनुसार, सॉरी दोस्तों, अगर इस समय भी देखा है तब भी कि पहला जो है यहाँ पर पूछा गया है first women chairperson of SBI दोस्तों, तो, तो सेम टाइम आज प्रेजेंट टाइम के लिए भी ये आंसर सही है कि अरुंधति जो भट्टाचार्य जी थी उन्होंने ही जो है मतलब वो पहली बार जो है आपकी महिला अध्यक्ष एसबीआई की बनी हुई थी। दोस्तों अगर हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ें, अगला प्रश्न हमारा बनता है कि भारत का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार जो ना सॉरी नागरिक सम्मान कौन सा है, तो दोस्तों ऑप्शन ए है आपका वीर चक्र, दूसरा है भारत भूषण, तीसरा पद्मश्री और चौथा भारत रत्न। दोस्तों बात करें अगर सही ऑप्शन की तो ऑप्शन सही हो जाएगा आपका ऑप्शन डी भारत रत्न। दोस्तों भारत रत्न आपका भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान पुरस्कार जो है, है जिसे आपके कला साहित्य या विज्ञान में या जो है बड़े पैमाने पर कोई उत्कृष्ट कार्य करने के लिए दोस्तों किया जा आपका दिया जाता है। और अगर इसकी शुरुआत की बात करें दोस्तों तो इसकी शुरुआत हुई थी 1954, 1954 में दोस्तों इसकी शुरुआत हुई हुई थी। और ये दोस्तों प्रत्येक वर्ष 26 जनवरी के अवसर पर भारत के राष्ट्रपति जी के द्वारा दिया जाता है। अगले प्रश्न की दोस्तों अगर हम बात करें, अगला प्रश्न हमारा बनता है कि प्रथम अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया गया था? तो दोस्तों ये इम्पोर्टेंट फैक्ट है, अगर हम इसकी बात करें कि कब मनाया गया था दोस्तों, तो ये ऑप्शन आपका भी सही हो जाएगा कि 21 जून 2015 में इसे मनाया गया था दोस्तों। ये प्रथम अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस था दोस्तों, जिसे भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा 27 सितंबर 2014 को दोस्तों संयुक्त राष्ट्र महासभा में अपने भाषण के दौरान उन्होंने दोस्तों इसकी शुरुआत की और 11 दिसंबर 2014 को संयुक्त राष्ट्र में 177 जो है सदस्यों के द्वारा 21 जून को 177 जो है दोस्तों कंट्रीज़ ने इसको परमिशन दी, उसका सपोर्ट किया इस डिसीजन का और उस जो है समय से ही अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के रूप में दोस्तों 21 जून को मनाया जाने लगा है। तो याद रखिएगा कि 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है। अगले प्रश्न की ओर दोस्तों अगर हम बात करें कि किस तारीख को तेलंगाना किस तारीख को तेलंगाना की स्थापना भारतीय संघ के उनतीसवें राज्य के रूप में हुई? तो दोस्तों इसके ऑप्शन की अगर बात करें, पहला ऑप्शन आपका बनता है फर्स्ट मई 2014, सेकंड जून 2014, तीसरा है 15 अप्रैल 2014 या चौथा 22 जून 2014। दोस्तों अगर तेलंगाना की बात करें तो तेलंगाना हमारा उनतीसवां राज्य दोस्तों बना था, जिसकी स्थापना दोस्तों हुई थी 2 जून 2014 को। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। और दोस्तों हैदराबाद को उस समय जब ये बनाया गया तो हैदराबाद को 10 साल के लिए तेलंगाना और आपके आंध्र प्रदेश की संयुक्त राजधानी के रूप में बनाया गया था। अगले प्रश्न की ओर दोस्तों बढ़ते हैं। तो अगला प्रश्न अगर हम देखें दोस्तों हमारा, जो कि हमारा आज का अंतिम प्रश्न है दोस्तों, कि what is the full form of PDF. PDF का पूर्ण अर्थ रूप क्या है? ऑप्शन एक है आपका printed document format, second public document format, तीसरा पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट या चौथा पब्लिश्ड डॉक्यूमेंट फॉर्मेट। दोस्तों अगर सही ऑप्शन की इसकी हम बात करें तो सही ऑप्शन आपका ऑप्शन सी हो जाएगा दोस्तों, पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट। दोस्तों अगर इसकी हम बात करें तो ये एक अडोबी नामक जो है सॉफ्टवेयर कंपनी के द्वारा इसको जो है विकसित किया गया था और वर्तमान में दोस्तों ये एक बहुत ही फेमस आपका ई बुक फॉर्मेट है। ई बुक्स के अतिरिक्त दोस्तों ये एक छपाई मित्र मतलब एक प्रिंट फ्रेंडली फॉर्मेट के रूप में भी दोस्तों इसको हम जानते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो हमारी यहीं पर समाप्त होती है। अगर दोस्तों मेरी ये कोशिश अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ उसे आप शेयर करें, लाइक करें वीडियो को और हमसे जल्दी से जुड़ जाएं। नोटिफिकेशन को ऑन रखें ताकि मैं अगली वीडियो जब लेकर आऊँ तो वो आपका नोटिफिकेशन आपका तक ज़रूर पहुँच जाए। तो thanks for watching दोस्तों, thank you, thanks.